सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे अपने एक खास प्रोग्राम साप्ताहिक MCQ पर। इसमें हम डेली कर्रेंट अफेयर्स के जो वीडियो आप तक पहुंचाते हैं उसमें कवर किए गए टॉपिक से कुछ MCQ अर्थात मल्टी चॉइस क्वेश्चंस बनाकर आपके सामने मैं प्रस्तुत करता हूं, जिनको सॉल्व करके आप यह चेक कर सकते हैं कि जो कर्रेंट अफेयर्स का टॉपिक आपने मेरे साथ डिस्कस किया है, जो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो उससे किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं, उन प्रश्नों को आप सॉल्व करने की कंडीशन में हैं या नहीं, या फिर पूरे कर्रेंट अफेयर्स पर आपकी पकड़ कितनी मजबूत है, आप इसको आसानी से चेक कर सकते हैं। यह जो प्रोग्राम है आपके प्रारंभिक परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। आइए हम इसको स्टार्ट करते हैं। एक गुजारिश है कि इन प्रश्नों को ध्यान से पढ़िएगा और धैर्यपूर्वक जवाब दीजिएगा, जल्दीबाजी नहीं करनी है और गलत ऑप्शन ऑप्ट नहीं करना है। यह मत समझिएगा कि यहाँ पे तो हम ऐसे ही सॉल्व कर रहे हैं, गलत हो जाएगा। हमें क्या करना है, सही आंसर चुनने का एक प्रक्रिया अपनानी है और धीरे-धीरे देखिएगा आपके ह्यूमन एरर और साथ ही साथ जिसको कहते हैं ना साइंटिफिक तुक्का, वो भी आपका सही होने लगेगा। लेकिन थोड़ा सा ध्यानपूर्वक प्रश्नों को जब हम पढ़ेंगे, सॉल्व करेंगे, तभी ये हो पाएगा। आइए हम एक एक करके अपने प्रश्नों पर बात करते हैं। पहला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है, हाल ही में चर्चा में रही क्रा नहर के संदर्भ में असत्य कथन का चयन कीजिए। पहला, यह नहर 120 किलोमीटर लंबी 400 मीटर चौड़ी तथा 25 मीटर गहरी बनाने की बातचीत थाईलैंड एवं चीन के बीच हुई थी। दूसरा विकल्प भी, भारत, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका ने इसे बनाने में रुचि प्रकट की है। तीसरा, यह नहर निर्मित होने पर अंडमान सागर और प्रशांत महासागर को जोड़ देगी, जिससे 1200 किलोमीटर लंबी दूरी कम हो जाएगी। चौथा विकल्प, यह नहर सुंडा जलसंधि पर जहाजों के न सिर्फ दबाव को कम करेगी बल्कि थाईलैंड के औद्योगिक विकास में भी सहायक होगी। अब आपको क्या करना है, इसमें से यह बताना है कि कौन सा विकल्प ऐसा है जो कि गलत है। हाल ही में मैंने इस पर पूरा टॉपिक डिस्कस किया था, तो आपके लिए काफ़ी इजी होना चाहिए। चलिए एक एक करके हम कथनों पर बात करते हैं। पहला जो विकल्प है, यह नहर 120 किलोमीटर लंबी, 400 मीटर चौड़ी और 25 मीटर गहरी बनाने की बातचीत थाईलैंड और चीन के बीच हुई थी, बिल्कुल हुई थी, वर्ष 2015 से हुई थी। इस पर जो है कि काम जो है कि स्टार्ट होना था, लेकिन भारत के साथ साथ अन्य देशों ने थाईलैंड के समक्ष अपनी आपत्ति रखी थी और ये भी चेताया था कि चीन कैसे इसका मिसयूज कर सकता है। तो उसके बाद से इसको क्या कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया। तो ये बिल्कुल सही है, ये विकल्प। जब चीन का जो है कि प्रस्ताव जो है कि थाईलैंड ने कैंसिल कर दिया, उसके बाद भारत, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका ने इसे बनाने में रुचि प्रकट की है, बिल्कुल सही है। तीसरा जो है कि नहर निर्मित होने पर अंडमान सागर और प्रशांत महासागर जुड़ जाएंगे और 1200 किलोमीटर की लंबी दूरी कम हो जाएगी, बिल्कुल सही है। अभी जो जहाज जाते हैं, अगर मान लीजिए हिंद महासागर से होकर उन्हें प्रशांत महासागर या साउथ चाइना सी से होकर जापान की ओर जाना है, तो उन्हें मलक्का जल संधि से होकर जाना पड़ता है और इस तरह से जो है उनको जो रास्ता तय करना पड़ता है वह थोड़ा सा बहुत ज़्यादा ही टेढ़ा हो जाता है। और अगर हम इस, अ, जो है कि नहर को बना लेते हैं तो 1200 किलोमीटर की दूरी कम हो जाएगी, ये बिल्कुल सही है। लेकिन जो ये डी विकल्प है ना, यह नहर सुंडा जल संधि पर, यह नहर जो है सुंडा जल संधि नहीं, मलक्का जल संधि पर दबाव को कम करने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि जो मलक्का जल संधि है उसी पर का, क्या कहते हैं, ज़्यादा दबाव है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि 80% जो चीन का तेल का जो आयात होता है इसी जल संधि से होता है। लगभग 1,22,000 जहाज प्रति साल इससे गुजरते हैं, तो आप समझ सकते हैं यह कितना जो है कि इस पर क्राउड होता है। तो इस तरह से यह मलक्का जल संधि के पॉइंट ऑफ व्यू से इस पर दबाव कम हो जाएगा और साथ ही साथ थाईलैंड का औद्योगिक विकास होगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। तो इस तरह से डी विकल्प हमारा क्या है, गलत है, असत्य है, इसी का हमको चयन करना था। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है रूल्स ऑफ ओरिजिन के संदर्भ में गलत कथन का चयन करें। पहला, इसके माध्यम से किसी उत्पाद के राष्ट्रीय स्रोत का निर्धारण किया जाता है। बी, इसका प्रयोग एंटी डंपिंग शुल्क लगाने में किया जाता है। सी, इसके लिए भारत सरकार ने 30% मूल्यवर्धन का नियम लगाया है। चौथा, भारत ने वर्ष 2009 में आसियान के साथ एफटीए पर हस्ताक्षर किया था, उसमें भी रूल्स ऑफ ओरिजिन का उल्लेख किया गया था। अब आपको यह बताना, ये प्रश्न जो है ना बहुत ही शानदार है। अगर आपने रूल्स ऑफ ओरिजिन का टॉपिक डिस्कस किया, ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है, आने वाले समय में परीक्षाओं में पूछा भी जा सकता है। तो आप देखिए, एक एक करके आप इन कथनों पर विचार करें तो इसके माध्यम से किसी उत्पाद के राष्ट्रीय स्रोत का निर्धारण किया जा सकता है। बिल्कुल सही। हम आपको बता देते हैं आखिर रूल्स ऑफ ओरिजिन है क्या। आपने अपना जो है कि गलत आपको कथन चयन करना था, चारों कथन आपके स्क्रीन पर हैं, आपने इनको चयन कर लिया होगा। अब मैं इसकी व्याख्या करता हूं। तो रूल्स ऑफ ओरिजिन का मतलब ये है कि कोई उत्पाद आखिर बना कैसे। जैसे हमने आपको बताया था वीडियो में कि जो चाइना के प्रोडक्ट होते हैं, तो चाइना से जब हम सामान मंगाते हैं तो उस पर हम क्या करते हैं, जो है कि उस पर शुल्क लगाते हैं, आयात शुल्क लगाते हैं। लेकिन चाइना क्या करता है, जो आसियान के देश हैं, चूंकि उनके साथ हमारा वर्ष 2009 से एफटीए है, तो क्या करता है, पहले आसियान के देशों में भेजता है और आसियान के देशों से जब हमारे यहाँ सामान आता है तो वह ये कह देता है कि ये आसियान से आया है। तो इस तरह से उसके ऊपर, उसके सामान पर जो डायरेक्ट चाइना से आता, तब उस पर जो आयात शुल्क लग सकता था वह आसियान के देशों के माध्यम से आने के कारण नहीं लग पाता। इसके वजह से क्या होता है कि उसको काफ़ी ज़्यादा जो है कि टैक्स की बचत हो जाती है, उसके उत्पाद सस्ते रहते हैं। तो भारत सरकार ने समझा कि नहीं, ये तो गलत कर रहा है, तो इसलिए कहा कि अब जो है कि रूल्स ऑफ ओरिजिन लगेगा। रूल्स ऑफ ओरिजिन का मतलब है कि कोई उत्पाद कहाँ बना है उसी आधार पर छूट मिलेगी। लेकिन कई बार आपने देखा होगा एक उत्पाद एक ही जगह नहीं बनता, तो भारत सरकार ने नियम लगाया कि ऐसा करते हैं कि रूल्स ऑफ ओरिजिन का नियम तभी लागू होगा जब किसी स्थान पर क्या हो, उस वस्तु का 35% मूल्यवर्धन हो, यानी 30% नहीं 35%। इसका मतलब क्या है, एक जो है कि मान लीजिए कोई प्रोडक्ट है, कोई खिलौना है, वह चाइना में बना, चाइना से आसियान देशों में आया, तो आसियान देशों से जब वह आएगा तो हम देखेंगे कि रूल्स ऑफ ओरिजिन क्या है। तो रूल्स ऑफ ओरिजिन अगर जो है कि आसियान देशों में उसकी कीमत जो है कि 35% बढ़ गई होगी, अर्थात 100 रुपये से 135 रुपये हो गई होगी, मान लीजिए उसमें कुछ और चीज़ लग गए, उसकी सजावट अच्छी कर दी किसी और चीज़, तो ही क्या होगा, उसको फायदा मिलेगा। यदि उसका जो है कि कीमत 35% की बढ़ोतरी नहीं होती है तो आसियान से मिलने वाला फायदा चीन के खिलौने को नहीं मिलेगा। और यही है रूल्स ऑफ ओरिजिन। तो इसका प्रयोग जो है कि राष्ट्रीय किसी उत्पाद के राष्ट्रीय स्रोत के निर्धारण में भी किया जाता है।
इसका प्रयोग एंटी डंपिंग शुल्क लगाने में भी किया जाता है और भारत सरकार ने 30 प्रतिशत नहीं 35 प्रतिशत के मूल्य वर्धन का नियम लगाया। यह क्या है, आपका गलत विकल्प है और डी बिल्कुल सही है, मैंने व्याख्या में ही आपको बता दिया। तो इस तरह से हमें चुनना था, गलत कथन का चयन करना था, सी हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है, कैग हाल के समय में चर्चा में बना हुआ था, निम्न अनुच्छेदों में से कौन से अनुच्छेद में यह प्रावधान है कि कैग की रिपोर्ट को राष्ट्रपति संसद के प्रत्येक पटल पर रखवाएगा। यह जो प्रश्न है काफ़ी अच्छा है, आ, आपके पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन की जानकारी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इजी है आपके लिए। तो आ, विकल्प है आपके पास आर्टिकल 148, आर्टिकल 149, आर्टिकल 150 और आर्टिकल 151। तो आपको अब बताना है कि आखिर किसमें यह प्रावधान है कि कैग की रिपोर्ट को राष्ट्रपति संसद के प्रत्येक पटल पर रखवाएगा। तो अगर आपने इसमें से विकल्प ध्यान दिया होगा तो अगर हम इसका बात करें तो आर्टिकल 148 में राष्ट्रपति के द्वारा एक नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का प्रावधान है, अर्थात इसमें राष्ट्रपति क्या करता है, नियुक्ति करता है कैग की, इसका प्रावधान है। वहीं आर्टिकल 149 में कैग अर्थात सीएजी के कर्तव्यों एवं शक्तियों का उल्लेख है। आर्टिकल 150 जो है वह कहता है, जो प्रश्न की डिमांड है कि कैग की रिपोर्ट को राष्ट्रपति संसद के प्रत्येक पटल पर रखवाएगा। तो इस तरह से क्या है, हमारा जो आंसर होगा वह होगा सी विकल्प। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। ऑफसेट की नीति हाल के समय में चर्चा में बनी हुई थी, इसका संबंध निम्न में से किस सेक्टर से? आपको बताना है कि ऑफसेट की नीति जो हाल के समय में चर्चा में बनी हुई थी, इसका संबंध निम्न में से किस सेक्टर से? पहला अनाज उत्पादन और एमएसपी, दूसरा है मजदूरों के हड़ताल का अधिकार, तीसरा है वोडाफोन भारत सरकार के मध्य का विवाद, और डी है इनमें से कोई नहीं। आपके लिए काफ़ी आसान होगा कि आखिर ऑफसेट की नीति है क्या। तो अगर हम देखें तो जो पहला विकल्प है ये भी गलत है, अनाज उत्पादन और एमएसपी से इसका संबंध नहीं। इसका आंसर जो होगा वह होगा डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ऑफसेट की जो नीति है उसका संबंध है भारत की जो रक्षा खरीद होते हैं। तो रक्षा खरीद जब हम करते हैं तो जैसे मान लीजिए मैंने आपको ये जब टॉपिक पढ़ा तो उस समय भी टैंक का एग्जाम्पल लिया था कि मान लीजिए भारत एक टैंक खरीदता है, तो टैंक जब वो खरीदता है तो उसके पास क्या विकल्प है, हमेशा टैंक खरीदता रहे। दूसरा, जब वो टैंक किसी कंपनी से खरीद रहा है तो उससे नियम लगा सकता है कि देखिए हम सौ रुपये का आपको टैंक आपसे खरीद रहे हैं, लेकिन इसका तीस प्रतिशत हिस्सा आप हमारे यहाँ क्या कीजिएगा, खर्च कीजिएगा, मतलब कोई फैक्ट्री लगाइएगा या फिर जो है कि कोई टेक्नोलॉजी हमको हस्तांतरित कर दीजिएगा ऐसा। तो यह जो संबंध है वो भारत की रक्षा खरीद नीति से है और इसी पर अभी एक रिपोर्ट आई थी कैग की और इसमें कहा गया था कि रफाल के संदर्भ में भी डेसॉल्ट एविएशन ने भी क्या किया है, ऑफसेट ऑफसेट नीति का पालन सही से नहीं किया। तो इस तरह से इसका आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है, स्वच्छ विद्यालय अभियान के माध्यम से विद्यालयों में शौचालय एवं हाथ धोने की सुविधा उपलब्ध करवाना था, यह अभियान कब प्रारंभ हुआ यह आपको बताना। विकल्प है वर्ष 2014, 15, 16 और 17। इनमें से कोई एक ऐसा वर्ष है जिस वर्ष क्या हुआ था, स्वच्छ विद्यालय अभियान जो है कि प्रारंभ किया गया था। और इसी पर दरअसल अभी एक रिपोर्ट आई थी कैग के, जिसमें ये कहा गया था कि हमारे यहाँ जो स्कूल है उसमें से 75% स्कूल में ऐसी जो टॉयलेट्स हैं जिनका यूज हम नहीं कर सकते। ये भी बताया गया था कि जो टॉयलेट्स बने थे वह कुछ तो पेपर पर ही बने और ज़मीन पर नहीं बने। ये भी बताया गया कि हाथ धोने का पानी नहीं है। बहुत से ऐसे स्कूल हैं जिसमें बच्चों और बच्चियों के लिए अलग टॉयलेट्स नहीं है। तो उसी से संबंधित ये पूरी रिपोर्ट थी। तो ये जो प्रारंभ हुआ था वर्ष 2014 में प्रारंभ हुआ था। I hope आपने ये विकल्प ही ऑप्ट किया होगा। अगला प्रश्न फिर से कैग पर है। कैग ने हाल ही में अपनी रिपोर्ट में कहा है कि भारत में रक्षा खरीद प्रक्रिया के तहत ऑफसेट नीति का पालन सही तरीके से विदेशी वेंडरों द्वारा नहीं किया जाता है। इस नीति का पालन ना करने से कौन-कौन से नुकसान होते हैं ये आपको बताना है। चलिए, आपके लिए प्रश्न थोड़ा बड़ा है लेकिन अच्छा प्रश्न है। पहला कथन कि रक्षा एवं एरोस्पेस में एफडीआई कम आती है। दूसरा कथन, तकनीकी का हस्तांतरण नहीं होता है। तीसरा, देश में रक्षा कौशल का विकास प्रभावित होता है। चौथा, रक्षा क्षेत्र में हाई टेक्नोलॉजी का प्रवेश बाधित होता है। उपरोक्त कथनों में से जो है कि सही कथन या कथनों के कूट का आपको क्या करना है, चयन करना है कि आखिर क्या-क्या होता है। तो एक एक करके पहले कथनों पर विचार कर के आप खुद डिसाइड कर लीजिए कि आखिर क्या होता है क्या नहीं, फिर तो विकल्प हम ढूंढ ही लेंगे। देखिए, पहला है कि रक्षा एवं एरोस्पेस में एफडीआई कम आती है, बिल्कुल सही है। जैसा कि मैंने बताया टैंक वाला एग्जाम्पल, ठीक उसी तरह से अगर किसी ने कहा, कंपनी ने कहा कि ठीक है आप हमसे टैंक खरीद लीजिए, हम कुछ आ, कंपनी, कोई कंपनी आया आपकी, उसकी कोई यूनिट टैंक बनाने की कोई यूनिट ला के आपके यहाँ लगा देंगे, तो ये तो क्या है एफडीआई, अगर वो पालन नहीं करेगा तो एफडीआई नहीं आएगी। तो इस तरह से ये भी सही बात है। दूसरा है तकनीकी का हस्तांतरण नहीं होता, नहीं होगा, जब वो कंपनी नहीं लगाएगी, तकनीकी हस्तांतरण नहीं करेगी, तो इसका मतलब क्या है, ऑफसेट नीति का पालन नहीं कर रहे हैं। तीसरा है देश में रक्षा कौशल का विकास प्रभावित होता, बिल्कुल होगा। क्यों होगा? क्योंकि भाई जब वहाँ की कंपनियाँ आएँगी नहीं, वो जो है कि अपना टेक्निकल जो कंपनी यहाँ पर लगाएँगे नहीं, तो हमारे यहाँ जो मैन पावर है वह रक्षा उद्योग से जुड़ेगा कैसे, और जब जुड़ेगा नहीं तो उसको क्या होगा, ह्यूमन स्किल कैसे बढ़ेगा डिफेंस के सेक्टर में, ये भी सही है।
चौथा है, रक्षा क्षेत्र में हाई टेक्नोलॉजी का प्रवेश बाधित होता है, बिल्कुल बाधित होता है। और कैग ने तो अपने रिपोर्ट में कहा है कि जितनी कंपनियों ने भारत के साथ रक्षा खरीद समझौता किया उसमें से किसी भी बड़ी कंपनी ने कोई बहुत बड़ी हाई टेक्नोलॉजी भारत को नहीं दी। तो इस तरह से उपरोक्त जो सभी कथन है वो सही हैं, इसलिए हमारा आंसर होगा ए, ना कि कुछ और। अगर आपने कुछ और डिसाइड कर लिया था आंसर आपका गलत है। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है एनबीए के संदर्भ में सही कथन के कूट का चयन कीजिए। अब मुझे नहीं पता ही एनबीए क्या है, और आपने देखा होगा यूपीएससी में ऐसे शॉर्ट में लिख दिया जाता है। तो अब देखिए जो आपके पास विकल्प है उसके हिसाब से चयन कीजिए। पहला कथन, यह निजी टेलीविजन समाचार और समसामयिक घटनाओं के ब्रॉडकास्टर्स का प्रतिनिधित्व करता है। दूसरा, इसका वित्त पोषण सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा किया जाता है। तीसरा कथन, इस समय सत्तर न्यूज और समसामयिक घटनाओं के चैनल इसके सदस्य हैं। चौथा, इस समय रजत शर्मा इसके अध्यक्ष हैं। अब आपको यह बताना है कि आखिर इसमें से जो कथन है एनबीए सही कथन के कोड का आपको चयन करना। एक एक करके कथनों पर विचार कर लेते हैं। तो देखिए आपने अपना ऑप्शन चूज कर लिया होगा, अब मैं इसकी व्याख्या करता हूँ। एनबीए अर्थात न्यूज ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन, तो जो न्यूज ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन है इसके संदर्भ में हमें कथनों पर विचार करना। पहला, यह निजी टेलीविजन समाचार और समसामयिक घटनाओं घटनाओं के ब्रॉडकास्टर्स का प्रतिनिधित्व करता है, बिल्कुल सही है। इसका जो वित्त पोषण है सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा नहीं किया जाता, बल्कि यह जो जुड़े निजी टेलीविजन समाचार वाले चैनल हैं या फिर जो समसामयिक घटनाओं के जो चैनल हैं ये क्या करते हैं, इसका करते हैं, अर्थात गवर्नमेंट इसकी फंडिंग नहीं करती है। जो सत्तर न्यूज और समसामयिक घटनाओं के चैनल इससे जुड़े हुए हैं यही इसकी फंडिंग करते हैं। दूसरा विकल्प जो है कि गलत है और इसके इस समय इसके जो अध्यक्ष हैं रजत शर्मा हैं ये भी सही है। इस तरह से दूसरा जो कथन है उसको छोड़कर बाकी सब सही है। तो इसमें हमें चुनना है कि एक तीन चार और हमारा विकल्प क्या होगा, बी। बी आंसर सही है क्योंकि हम इसमें दो को हटा देंगे, कथन दो को, बाकी सब सही है। खैर आगे बढ़ते हैं। आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए और दो सौ पंचानवे ए हाल के समय में चर्चा में बनी हुई थी। इसका संबंध निम्न में से किससे? पहला, हड़ताल एवं तोड़फोड़ से, दूसरा मॉब लिंचिंग से, तीसरा फेक न्यूज एवं हेट स्पीच से, और चौथा आवश्यक सामान की जमाखोरी से। यह आपको बताना होगा। प्रश्न काफ़ी शानदार है, इस पर मैंने डिस्कशन किया था और काफ़ी डिटेल में डिस्कशन किया था। तो इसका जो संबंध है वह है फेक न्यूज एवं हेट स्पीच से। दरअसल आपको पता है कि कुछ न्यूज़ चैनलों के केसेस अभी पहुंचे थे आ, सुप्रीम कोर्ट में, और उसमें कहा गया था कि एक चैनल था जिसका नाम नहीं लेंगे हम, उसमें का, उसने कहा था कि यूपीएससी में जो है कि यूपीएससी जिहाद नाम का एक प्रोग्राम चलाया था, तो उसमें यह था कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा इस पर एक विस्तृत गाइडलाइन होनी चाहिए। सरकार ने कहा कि नहीं, हमारे पास जो आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए और दो सौ पंचानवे ए है उसके तहत हम इसको रेगुलेट कर सकते हैं। तो इसका संबंध क्या है, हेट स्पीच और फेक न्यूज़ से। तो इस तरह से अगर कोई भी चैनल ऐसा करता है तो इसके खिलाफ आईपीसी की धाराओं के तहत केस हो सकता है। तो इसका संबंध किससे, फेक न्यूज और हेट स्पीच से। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वो है, भारतीय श्रम कानूनों के संबंध में असत्य कथन का चयन कीजिए। भारत में श्रम कानूनों की अधिकता है। दूसरा, श्रम कानून सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में शामिल है। तीसरा, भारत के 40% असंगठित क्षेत्र ही श्रम कानूनों के अंतर्गत आते हैं। चौथा, हाल ही में श्रम सुधार संबंधित विधेयक पारित किए गए हैं जिसके माध्यम से चार लेबर कोड बनाने का प्रयास किया जा रहा है। अब आपको बताना है कि कौन सा कथन असत्य है। और इसमें एक कोई कथन असत्य है, तो इसका मैं ज़्यादा डिटेल में ना जाके मैं बताऊं कि जो ये सी विकल्प है गलत है, बाकी सब सही हैं। भारत के 40% असंगठित क्षेत्र ही श्रम कानूनों के अंतर्गत आते हैं, बिल्कुल गलत है, क्योंकि असंगठित क्षेत्र जो है वह पहले भी नहीं आ रहे थे इतनी बड़ी मात्रा में और अब तो बिल्कुल नहीं आ रहा है। तो इस तरह से असंगठित क्षेत्रों के लिए भारतीय श्रम कानून इतने मजबूत नहीं है, इफेक्टिव नहीं है और वह उनके दायरे में नहीं आते हैं। तो यह जो सी विकल्प है क्या है, गलत है, बाकी सब सही है। अगला प्रश्न, निम्न विधेयकों में से किस विधेयक को हाल ही में पारित नहीं किया गया है? तो पहला विकल्प औद्योगिक संबंध कोड विधेयक, दूसरा स्वास्थ्य और कार्य शर्त कोड, तीसरा सामाजिक और व्यावसायिक सुरक्षा कोड, चौथा कोड ऑन वेजेस। ये कुछ बिल थे जो हाल ही में क्या हुए थे, संसद में पेश हुए थे और इनको पारित करवाया गया है। आपको यह बताना है इसमें से कौन सा अभी नहीं पारित करवाया गया है पहले के। तो इसमें से जो डी विकल्प है कोड ऑन वेजेस, ये वर्ष 2019 में ही क्या किया गया था, पारित करवा लिया गया था। बाकी ये जो ऊपर के ए बी सी हैं यही क्या है, वो लेबर लॉ है जिनको लेकर अभी संसद में गतिरोध हुआ था, विवाद उत्पन्न हुआ था और लेबर और जो मजदूर यूनियन है उन्होंने कहा था कि यह जो है कि उनके अधिकारों को गला घोटने का प्रयास। मैंने इस बार बताया है कि आखिर किन लेबर लॉ का जो है कि, जो है कि विरोध जो है कि मजदूरों के द्वारा किया जा रहा है। तो ये वीडियो सेपरेट हर टॉपिक का पड़ा हुआ आप देख सकते हैं। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। श्रम कानूनों में हाल ही में किए गए परिवर्तन के संदर्भ में असत्य कथन का चयन कीजिए। फिर से कोई एक कथन है जो असत्य है, इसका ही आपको चयन कर लेना है। हड़ताल प्रश्न पूरा मैं दिखा देता हूं। हड़ताल से 60 दिन पहले मजदूर यूनियन के द्वारा कंपनी को नोटिस देना, नोटिस दिया जाना अनिवार्य कर दिया गया है। ठीक है, पहले ध्यान से पढ़िए कि हड़ताल से 60 दिन पहले मजदूर यूनियन के द्वारा कंपनी को नोटिस देना, नोटिस दिया जाना अनिवार्य कर दिया है। दूसरा विकल्प, 100 से कम श्रमिकों वाले औद्योगिक प्रतिष्ठानों को कामबंदी, छंटनी और उपक्रम बंद करने से पहले केंद्र या राज्य सरकार की पूर्व अनुमति नहीं लेनी होगी। तीसरा, ट्रिब्यूनल में केस खत्म होने के 60 दिन तक हड़ताल नहीं किया जा सकता। चौथा, 300 से कम श्रमिकों वाले औद्योगिक प्रतिष्ठानों को स्थायी आदेश तैयार नहीं करना। तो इसमें से कोई एक कथन है जो असत्य है, उसी का आपको क्या करना है, अब पता लगा देना। तो आप देखिए एक एक करके अगर हम कथनों पर, तो पहला जो विकल्प है कि सही बात है कि अगर आप मजदूरों को जो नए लेबर लॉ लाए गए उसके हिसाब से अगर आप मजदूरों के या उनके यूनियन को हड़ताल करना है तो साठ दिन पहले नोटिस देना होगा। दूसरा जो विकल्प है गलत है, इसमें कहा गया सौ से कम नहीं, सौ से कम श्रमिकों वाले औद्योगिक प्रतिष्ठानों को नहीं, तीन सौ से कम प्रति श्रमिकों वाले औद्योगिक प्रतिष्ठानों को कामबंदी, छंटनी और उपक्रम बंद करने से पहले केंद्र और राज्य सरकार की पूर्व अनुमति नहीं लेनी। इसी आधार पर ही विरोध किया जा रहा था कि पहले ये जो नियम था सौ से कम श्रमिकों वाला था, अब क्या है तीन सौ से कम। सोचिए अगर जो कंपनियां हैं जिसमें दो सौ पंचानवे, दो सौ नब्बे एम्प्लॉई हों और उसका जब मन में आए तब क्या करे, वो कंपनी बंद कर दे, तो इससे क्या होगा, मजदूरों का अधिकार प्रभावित होगा। तो ये जो सौ लिखा है यहाँ पे तीन सौ से कम, तीन सौ से कम के लिए नियम बनाया गया है, पहले सौ के लिए था। तो इस तरह से यह जो बी विकल्प है गलत है, बाकी सब क्या है सही है। तो आपको गलत विकल्प, गलत असत्य कथन का चयन करना था, बी क्या है असत्य कथन। अगला प्रश्न, कंपनियों के संदर्भ में स्थायी आदेश से क्या आशय है आपको बताना है। पहला विकल्प, यह श्रमिकों के लिए आचार नियमावली होता है अर्थात रूल्स ऑफ कंडक्ट होता है। बी, यह पर्यावरण नियमों के संदर्भ में कंपनी को प्राप्त सर्टिफिकेट होता है। सी, श्रमिक कानूनों का पालन करने पर प्राप्त होने वाला सर्टिफिकेट है। डी, कंपनी खोलने के लिए विभागों द्वारा प्राप्त एनओसी है। तो अब आपको ये बताना है कि आखिर यह स्थायी आदेश है क्या। तो अगर आपने इस पर मजदूरों पर जो हमने बात की थी, लेबर लॉ पर जो बात की थी, उसको आपने पढ़ा होगा। तो इसका जो ये विकल्प है ना, rules of conduct of for labours, ये होता है। अर्थात जो स्थायी आदेश का मतलब ये होता है, जैसे आपकी जब ज्वाइनिंग होगी किसी कंपनी में तो आपको बता दिया जाएगा लिखित रूप में कि देखो आपको ये काम करने हैं, टर्म्स एंड कंडीशन, यही स्थायी आदेश है। तो अब इसको क्या कर दिया गया, शिथिल कर दिया गया है। तो इस तरह से काफ़ी इसको लेकर भी विवाद हो रहा है कि कंपनी पहले आपको हायर करे, बाद में कहे कि आप ये करो वो करो, तो इस तरह से। तो पहला विकल्प क्या है आपका, ये सही है, बाकी सब क्या है, गलत है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। एमएसपी के संदर्भ में असत्य कथन का चयन कीजिए। वर्ष 1966 और 67 में गेहूं के लिए पहली बार एमएसपी घोषित की गई थी। दूसरा विकल्प, एमएसपी के लिए कृषि मूल्य आयोग की स्थापना 1965 में की गई थी। सी, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग 1980 में अस्तित्व में आया था। डी, सीएसीपी, और इसको मैं ब्रीफ कर दूं अगर, कृषि लागत और मूल्य आयोग को ही सीएसीपी के नाम से बोलते हैं। सीएसीपी की एमएसपी बढ़ाने की सिफारिश पर अंतिम निर्णय आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा लिया जाता है। अब आपको क्या करना है, ये जो आपको मैंने विकल्प बताया इसमें कोई एक असत्य कथन है, इसका चयन कर देना है। तो ये सही बात है कि 1966 और 67 में गेहूं के लिए पहली बार एमएसपी घोषित की गई थी और एक फसल से एमएसपी स्टार्ट हुई थी, ये बिल्कुल सही है। एमएसपी के लिए कृषि मूल्य आयोग की स्थापना जो है कि 1965 में की गई थी, बिल्कुल सही है। और कृषि लागत और मूल्य आयोग 1980 में अस्तित्व में नहीं आया, 1985 में आया। अर्थात जो पहले से कृषि मूल्य आयोग की स्थापना 1965 में हुई थी, उसी के 20 वर्ष बाद इसका जो नाम है उसको क्या कर दिया गया, कृषि लागत और मूल्य आयोग, और इस तरह से उन्नीस सौ पिचासी में अस्तित्व में आया। तो यही विकल्प क्या है, गलत है और बाकी सही है। इस पर जो एमएसपी बढ़ाने की जो रिपोर्ट सीएसीपी द्वारा अर्थात कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा दी जाती है, उसमें अंतिम निर्णय जो है कि क्या लिया जाता है, आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा लिया जाता है। अगला प्रश्न वो है कि एमएसपी तय करने के संदर्भ में A two plus F L में क्या शामिल होता है। पहला, फसल उपजाने के लिए सभी प्रकार के नगद खर्च। दो, नगद खर्च एवं किसान परिवार की मजदूरी। सी, नगद खर्च, पारिवारिक मजदूरी एवं जमीन का किराया। डी, नगद खर्च, पारिवारिक श्रम और श्रम पूंजी पर लगने वाला ब्याज। तो अब देखिए इसमें आ, क्या क्या शामिल हो सकता है वो आपको बताना है, और एमएसपी के संदर्भ में कैसे निर्धारित होता है इसको मैंने बताया था। तो A two plus F L जो है कि हमको जानना भी चाहिए, वैसे भी जानना चाहिए, तो आपने डिसाइड कर लिया होगा। तो खैर बताइए इसका क्या सही आंसर है। मेरे हिसाब से जो सही आंसर है वो बी है, नगद खर्च एवं किसान परिवार की मजदूरी, बाकी कुछ इसमें शामिल नहीं होता। तो देखिए पहला है फसल उपजाने के सभी प्रकार के नगद खर्च, ये तो शामिल होता है। साथ ही साथ नगद खर्च के साथ साथ परिवार किसान की मजदूरी अर्थात जिसमें परिवार के लोगों ने और हाथ बटाए उनके भी शामिल होते हैं, लेकिन इसमें ज़मीन का किराया या कृषि पूंजी पर लगने वाला ब्याज शामिल नहीं होता। तो इस तरह से हमारा जो आंसर होगा वो होगा बी, बाकी जो है वो गलत है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं और किसी सुधार से संबंधित स्वामीनाथन आयोग के संदर्भ में असत्य कथन का आपको चयन करना है। मैंने इस पर भी टॉपिक ही कवर किया था कि स्वामीनाथन आयोग क्यों चर्चा में है। तो इसका पहला जो विकल्प है, इसका गठन वर्ष 2004 में किया गया था, जिसने अपनी रिपोर्ट 2006 में दी थी।
दूसरा विकल्प, इस कमेटी को राष्ट्रीय किसान आयोग के नाम से जाना जाता है। सी, इसने कृषि लागत से डेढ़ सौ प्रतिशत से अधिक एमएसपी रखने की सिफारिश की थी। और डी जो विकल्प है, इसने नेशनल लैंड यूज एडवाइजरी को समाप्त करने की सिफारिश की थी। तो इसमें से कोई एक कथन है जो गलत है, तो बाकी सभी कथन सही हैं सिवाय डी को छोड़कर, क्योंकि इसने नेशनल लैंड यूज एडवाइजरी को समाप्त करने नहीं, उसको बनाने की बात की थी, जिससे क्या हो सके कि जो लैंड रिफॉर्म है वो बढ़ सके और यह जो नेशनल लैंड यूज एडवाइजरी है यह बता सके कहाँ पर किस प्रकार का लैंड यूज अर्थात भूमि प्रयोग किया जाए जिससे फसल की उत्पादकता बढ़े, किसानों को भी लाभ हो। तो इस तरह से जो डी विकल्प है ये गलत है, इसने स्थापना की बात की थी ना कि समाप्त करने की। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है, हाल ही में किन किन फसलों की एमएसपी बढ़ाई गई है? विकल्प है गेहूं, दूसरा चावल, मसूर, अरहर, चना। इसमें से कोई ऐसा है कूट है जिसमें से क्या जिन फसलों को बढ़ाया गया है, तो आपके लिए तो काफ़ी आसान होगा इसको डिसाइड करना। तो देखिए गेहूँ का बढ़ाया गया है, ठीक है, चावल का नहीं बढ़ाया गया, मसूर का बढ़ाया गया, अरहर का नहीं बढ़ाया गया, चना का बढ़ाया गया। तो इस तरह से आप इसमें क्या करिए कि दो और चार जिसमें ना हो उसको चुन लीजिए, तो आपको पता चलेगा आपका जो विकल्प होगा वो होगा बी, एक, तीन और पाँच। ये सही आंसर है, इनकी एमएसपी बढ़ाई गई है। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है कि चुनाव आयोग के संदर्भ में असत्य कथन का चयन कीजिए। पहला, चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। दूसरा, चुनाव आयोग अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से तीन सदस्यीय है। सी, मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया अपनाई जाती है। डी, इसके द्वारा लागू किए जाने वाले आदर्श चुनाव आचार संहिता प्रथम चुनाव से सतत रूप से जारी की जाती है। अब आपको यह बताना है कि कौन सा गलत है, चुनाव आयोग के संदर्भ में आपको बताना है। तो देखिए सभी विकल्प हैं आपके पास, और देखें अगर 25 जनवरी 1950 को स्थापना हुई तो बिल्कुल सही है। चुनाव आयोग फर्स्ट अक्टूबर 1993 से तीन सदस्यीय है, बिल्कुल सही है। पहले एक सदस्यीय था, फिर तीन सदस्यीय किया गया, फिर एक सदस्यीय, लेकिन अक्टूबर 93 से ये क्या है, तीन सदस्यीय है। फिर इसका मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाने के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया अपनाई जाती है, बिल्कुल सही है। इसमें जो डी विकल्प है कि इसको इसके द्वारा लागू की जाने वाली आदर्श चुनाव आचार संहिता प्रथम चुनाव से सतत रूप से जारी किया जाता है, नहीं, प्रथम जो है कि चुनाव से नहीं अपनाया जाता, बाद से अपनाया जाता। कब से अपनाया जाता है अगले प्रश्न पर बताऊंगा, क्योंकि उसकी व्याख्या उसमें इसी प्रकार के ऑप्शन हैं। तो इस तरह से डी विकल्प आपका क्या है, गलत है।
अब देखिए, बिहार विधानसभा चुनाव के संदर्भ में चुनाव आयोग की गाइडलाइन के संदर्भ में क्या सही नहीं है। पहला, उम्मीदवार जब अपना नामांकन पत्र चुनाव अधिकारी को सौंपने जाएगा तो उसके साथ पाँच से ज़्यादा लोग नहीं होंगे। बी, उम्मीदवार, उम्मीदवार जब प्रचार करने जाएगा तब उसके सुरक्षा कर्मियों के अलावा पाँच से ज़्यादा लोग साथ नहीं होंगे। सी, राज, सभी राजनीतिक दलों को अपने सोशल मीडिया अकाउंट की जानकारी चुनाव आयोग को देनी होगी। डी, चुनाव का समय अर्थात मतदान का समय एक घंटे बढ़ाया गया है जिसमें कोरोना संक्रमित लोग भी वोट डाल सकेंगे। तो इस तरह से आपको बताना है कि आखिर चुनाव आयोग के संदर्भ में जो गाइडलाइन है उसमें कौन सी सही नहीं है बिहार के संदर्भ में। तो इसका जो पहला विकल्प है कि उम्मीदवार जब अपना नामांकन पत्र चुनाव अधिकारी को सौंपने जाएगा तो उसके साथ दो से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए। यहाँ पे पाँच लिखा है, गलत है, बाकी सभी जो विकल्प हैं वो सही। अगला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पर है वह है, निम्न कमेटियों में से किस कमेटी का संबंध राजनीतिक अपराधीकरण को रोकने से है? तो आपको यह बताना है कि इसमें से कौन सी ऐसी कमेटी है जिसका संबंध जो है कि जो एक अपराधीकरण, राजनीति में अपराधीकरण को रोकने से। सभी चुनाव सुधार से संबंधित है, लेकिन राजनीति में अपराधीकरण को रोकने से किसका संबंध है ये आपको बताना है। तो इसमें से जो सही आंसर है वह है बोहरा समिति। बोहरा समिति ने कहा था कि राजनीति में अपराधीकरण बहुत हो ज़्यादा हो रहा है, उसको रोका जाना चाहिए। बाकी जितनी समितियां हैं मैंने बताया था ये क्या है आपके चुनाव सुधार से। अब देखिए आचार, आदर्श चुनाव आचार संहिता के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। तो मैंने वहाँ पर आपको रोका था क्योंकि मुझे व्याख्या यहाँ पे उसकी करनी है। पहला विकल्प, यह चुनाव के तारीख की घोषणा से लागू हो जाती है। कोई गलत कथन आपको चयन करना है। पहला कहा जा रही है चुनाव की तारीख की घोषणा से लागू हो जाती है। दूसरा, इसका उल्लेख संविधान के भाग पंद्रह में है। तीसरा, इसे लागू होने के दौरान कोई शिलान्यास, लोकार्पण या अनुदान घोषित नहीं किया जा सकता। डी है, धर्म जाति के आधार पर वोट मांगना इस संहिता के खिलाफ है। तो देखिए आदर्श जो चुनाव आचार संहिता है वह सर्वप्रथम 1960 में केरल का जो चुनाव हो रहा था विधानसभा उसमें अपनाया गया था। फिर 1962 और 67 में जो लोकसभा चुनाव हुए उसके दौरान अपनाया गया। धीरे धीरे परंपरा बनती रही। इसका संविधान में कहीं उल्लेख नहीं किया गया और यहाँ पर लिखा है इसका उल्लेख संविधान के भाग पंद्रह में किया गया, नहीं ऐसा कुछ भी उल्लेख नहीं किया गया। तो इस तरह से बी विकल्प सही है और बाकी सब क्या है सही है। तो ये थे आज के MCQ. होप आई आपने अच्छे इसको सॉल्व किया होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपके कितने आंसर सही रहे और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करिएगा जिनकी करंट अफेयर्स पे टॉपिक पर पकड़ कितनी है, अगर वह चेक करना चाहें तो इसके माध्यम से चेक कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much.